मौधा में कुकर में सनी के लिए जो केक सबा ने बनाया था, वो बहुत अच्छा बना था, जिसके चलते आज सबा ने सोचा कि वो न्यू ओटीजी में पार्ले जी बिस्किट का केक बनाएँगी। वो इस केक को बनाने के लिए बहुत ही एक्साइटेड थी और वो सब सामान नीचे अम्मी के घर में लेकर आ गई थी। सबसे पहले उन्होंने सारे बिस्किट्स को क्रश कर कर मिक्सर में डाला और मिक्सी में उसका पाउडर बना लिया है और उन्होंने साथ ही साथ केक टिन को अच्छे से ग्रीस कर लिया है और मैदा को छिड़क कर रेडी कर लिया है बेक करने के लिए। उन्होंने सारे ही ड्राई और वेट इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लिए इसके बाद। पाउडर्ड बिस्किट जो उन्होंने मिक्सी में पीसा है, उसके अंदर उन्होंने बेकिंग पाउडर डाला और साथ ही साथ वो धीरे धीरे इसमें दूध ऐड कर रही हैं। और जब मिक्स करने के लिए हैंड ब्लेंडर चलाया ताकि सारे ही इंग्रेडिएंट्स अच्छे से ब्लेंड और स्मूथ पेस्ट बन जाए तो उन्होंने सारा बैटर हॉल के अंदर फैला दिया। क्योंकि उन्होंने हैंड ब्लेंडर ऐसे चलाया कि अम्मी का पूरा ही घर गंदा हो गया और जिसको लेकर अम्मी ने सबा के ऊपर बहुत ही गुस्सा किया। इसके बाद सबा का मूड भी थोड़ा ख़राब हो गया था, लेकिन इतनी डांट खाने के बावजूद भी सबा ने हार नहीं मानी और सनी की मदद से उन्होंने बैटर को विस्क करवाया और फिर बेकिंग ट्रे में ट्रांसफ़र कर कर ओटीजी में रख दिया। लेकिन सबा तो सबा हैं, उनसे बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा था और वो बार बार चेक कर रही थी। जब उन्होंने केक बाहर निकाला तो उनकी गलतफहमी थी कि केक बेक हो चुका है, बल्कि केक ना तो फूला था और ना ही सही से बेक हुआ था। जब उस केक को सबने टेस्ट किया और खाया तो सबकी हँसी निकल गई और सबको यही लगा और कहा उन्होंने कि सबा से केक नहीं बन पाएगा और ये डिज़ास्टर देखकर सबा को काफ़ी बुरा लगा।